बच्चों आपन लोगों ने कल एलेक्ट्रो नेगेटिविटी वर्सेज हाड्नेस और सॉफ्टनेस पड़ा था अब अपन शुदू करेंगे एप्लिकेशन ऑफ एचेसे भी प्रिंसिपल यानि हाड और सॉफ्ट एसी बेस सिधान्त की अनुप्रयोग है ना तो यह सारी ने चाया पॉइंट फॉम मे ले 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 तो दर फिर्स एप्लिकेशन ऑफ द एचेसी बीशिपल इस तो एक्स्टेपलिटी आप प्लेक्से यानि यह संकुलों के इस्थाइट्व का पता चलता है यह यह बात अपन बार बार में रिपीट कर रही हूं कि अकर्दिक आगेश इस प्रिफर तो कंबाइन मिद अपने बेस अनुस था ऑफ जयादा इसाई होगा तो इसी लिए अप एक्स्टेपलिट इस प्रिटी आइटू पहर जाम निखी अच्टेपल इस ले अगेशिए और एड़ एफ तो एफ फ्टू माइनस इस नॉत इस्टेबल कोंप्लेक्स माइनस तो बनता और स्टेबल होता है जबकि AG F2 माइनस नहीं बनता और अगर बनता है तो अनिस्टेबल होता है तो अगर आप बात को समझी गए कि AG अगर आप बनता है तो अनिस्टेबल है और इसी तरह से अगर अगर आप बड़ा होता है यह आसानी से दुर्वित हो जाता है और इसी कारण से एक म्रदू आम्रदू शार से बना हुआ AG I2 माइनस बहुत जादा स्टेबल है जबकि AG F2 माइनस के अंदर हम AG प्लस के साथ फ्लूराइड लगा रहे हैं क्योंकि फ्लूरीन का आकार बहुत छोटा है यह बहुत ही इलक्टो नेगिटिव है और इसकी विद्धियो तरह बहुत जादा है और इसी कारण से यह लेस प एक्जामपल एक्स्प्लेंग वाई COF63 माइनस इस इसेबल कॉंप्लेक्स विर्एज सी ओडूराइड 3 माइनस इसलेसेबल है ना कि जो पहला वार्ण जो आपका कॉंप्लेक्स है वो स्ताहित उसका ज्यादा होता है और इसका स्ताहित है तो अगेन आप समझ सकते हैं कि और ही कारण है कि यह एक्षाफ्लोरो और त्री तो बहुत जादा इस्ता ही है क्योंकि हार्ड ऐसी भार्ड बेसी बनाएं जब कि जो आइड़ा क्वाला कॉंप्लेक्स सेल्स का वो लेस सेबल है क्योंकि वह हार्ड के ऊपर सॉफ्ट के कॉंबिनेशन से बना हुआ है गॉट ना वी कम तो थर्ड एग्जांपल एक्स्प्लेंग वाई दिस सीदी एडिस थी की ओल फॉर टू प्लस दैट इस टेट्रामीन केड्मियम सेकेंड इस कंपर इस लेस स्टेबल एस कंपेर तू टेट्रा साइनो केड्मियम टू प्लस आयन है ना तो अगेन आप क्या कहेंगे कि केड्मियम टू प्लस है इट इससीड ङे एगे 40 सौफट आशिट होता है और अंपोनिय में जो नाइतोज़न वाफ़ी साइड होती है वह वह हाड बेस होती है और इसी कारण जो कड्मियम प्लस टू का संकूल है अंपोनिया के साथ वह एस्टा इस होता है इट जी टीज stable because it is made up of soft acid and hard base got it जब की के साथ जब हम साइनाइट लगाते हैं तो क्योंकि कार्बन वाली साइट से डोनेशन हो रहा है एलक्टोन का तो कार्बन वाली साइट क्या कहलाएगी आपकी साफ्ट साइट कहलाएगी और इस तरह से जो टेट्रा साइनो केडियम टू प्लस है वो क्या कहेंगे कि आप इस कंपराटिवली और इस्टेबल बिकॉस इस मेट अफ फ्रॉम सॉफ्ट आपसंद करता है जिस पर पहले से ही सॉफ्ट लिगन लगे हो और आने वाला हाड लिग लिगन उस कहते से जुना पसंद करता है जिस पर पहले से हाड लिगन लगे हो तो आप इस तरह से कंप्लेक्स का स्ट्रैबिलिटी बता सकते हैं कि आप यहां फर्स्ट एक्जामपल में देखिए कोबार्ट के साथ पार साइनाइड लगे हुए और एक फ्लूराइड लगा है जबकि पहले वाले एक्जामपल में कारपन वाले पहले से सॉफ्ट सब्स्टीट्यूएंट से और आने वाला ग्रूप क्या हो गया फ्लॉराइड हाड है इस लिए लैसे इस तरह से आप सेकेंड एक्जामपल को ध्यान से देखिएगा सियो एनस त्री की होल फाइव है और इस पर आने वाला गुरूप भी क्या होगा हाड ही होगा फ्लॉराइड ठीक है ना वी कम टू दो प्रॉसिबिलिटी ऑफ दे रियक्शन अगर आप रियक्शन की पॉसिबिलिटी कहेंगे तो आप क्या कहेंगे कि हार्ड एसीड हाड बीस के साथ और एक सॉफ्ट एस भी मिलकर कल्क सयवे फ्लॉराइड और कॉपर ऐड़ाइड बनाते हैं मरकृी फ्लॉराइड और बेलियम और बेल्र के बेरीलियम फ्लॉराइड और मरकृ्त बनातेसे हैं गाट है और एइस आहिक्शन के फॉर्म में लिख लिख लिएए Anybody I Bill को आइट ए Extrean सब्सक्राइब करें तो मर्कुरी सलफाइड करें तो मर्कुरी सलफाइड एक soft acid or soft bass से बना हुआ combination होता है और यह काफी shred back क्योंकि soft acid soft base मिलें बना यह इंपकर 19 words soft acid or hard base से बना हुआ है इसलिए Yang uucili struggling कर के soft combination वाला एज जिसली तू बनाता है got it okay now the fifth application of the Hsc Ab principle is June to explain है ना आप इसको कोश्चन की फॉर्म में भी लिख सकते हैं अरे इस फॉलाइंग हैलोजन एसेट सू इन्देर इंक्रीजिंग एसीड इस्टेंग यानि नीमलिके अमलों को उनके अमलिता के बढ़ते हुए क्रम में जमाएं तो अगेन आप दीखिएगा बच्चों एच प्ल हाड बेस फ्लूराइड के साथ जुड़ता है और बनेगा आपका हफ का कॉमबिनेशन अगर हम इसको आईडाइड के साथ जोनेंगे तो क्या होगा बताओ बच्चों हो गया हाड एसीड और आईडाइड क्या होगा सॉफ्ट बेस तो आप समझ गए कि हाड एसीड और लोत कर Ciे Kap एड क्या होता हैं जो यह आसानी से हैड दे देतось इसका मतलब हम अबलों की प्रबलता देखें तो हैसी अब मैं क्यों है सबसे प्रबल नहीं और करके है एसीड आईडा लिए बना हुएykए यहा सब रेक पषक है और यह HIN नहीं देता, got it, now we take the sixth application and that is the course of the reaction, with the help of the HACP principle, we can also show the course of the reaction, हम अभिक्रिया की दिशा को बता सकते हैं, अगर हम मिथाइल मरक्री OH की reaction HIN की साथ कराएं, तो water और मिथाइल मरक्री आइन बनता है, और मिथाइल मरक्री H, SH की reaction H+, से कराएं, तो H2 is gas और मिथाइल मरक्री आइन बनता है, यह जो दौनों reactions हैं, these reactions proceed according to the hard hard and soft soft combination, okay, नहीं इसमें आप यहां देखें बच्चों नहीं, पहली वाली जो reaction थी ना, उसमें आप देखोगे कि hard hard के साथ combine कर रहा है, और softer लग हो रहा है ना, तो hard hard के साथ combine करेगा, तो यह reaction कहां जाएगी, forward जाएगी, जबकि second वाली reaction में अगर आप देखेंगे, तो क् forward reaction में तो कठोर म्रदू के साथ मिल रहा है, है ना, तो यह reaction backward जाएगी, क्यों बेकवर जाएगी, क्योंकि backward जाने पर ही soft soft combination हो रहा है, got it? Now, we take the next application, that is the seventh one, is to, with the help of HCCB principle, we can explain the bonding in the complexes, having embedded ligand, यानि हम उन संकुलों का इस्तायत्वी समझा सकते हैं, जिनमें उभेधन्तुक ligand पाए जाते हैं, उभेधन्तुक ligand वे होते हैं, जो metal से किसी भी atom के द्वारा बंदित हो जाए, got it? तो यहाँ पर अगर आप complexes का इस्तायत्वी देखेंगे, तो उपर मैंने दो complexes गए, कोबाल्ट वाला और दूसरा पैलेटिनियम वाला, कोबाल्ट में आप देखिए, कि bonding nitrogen के थ्रू है, हमें पता है, कि nitrogen वाली side क्या होती है, hard side होती है, है ना, और कोबाल्ट प्लस जो है, वो एक कठोर आमले है, और वो कठोर शार के साथ, बंदित होकर के साइस अंकूल बनाता है, है ना, जबकि दूसरा वाला जो एक्जामपल आप देखोगे, उसमें पैलेटिनियम प्लस टू है, जो कि एक म्रदू आमले है, और इसलिए ये म्रदू, एटम जो है, sulfur वाली side से bonding बनाता है, और इस तरह से बनावा जो complex होता है, वो बहुत ही stable होता है, ओके, so thank you so much for watching this video, और ये जो application वाला पार्ट है, वो हम next जो video है, उसमें फिर continue करेंगे, ओके,